नमश्कार आप देख रहे हैं नेक्स्टेन स्प्रीच्वल आपके साथ मैं हूं रीना वैदिक जोदिश के अनुसार शनी ग्रह को अपनी राशी बदलने में करीब धाई साल का समय लग जाता है लेकिन 2022 में शनी एक ही साल में दो बार राशी बदल रहा है जिसे लेकर लोग थोड़ा परिशान है तो आपको बता दे कि समय परिक्रिया के तहत तो शनी एक ही बार राशी बदलेगा वहीं दूसरी बार इसका राशी परिवरतन इस ग्रह के वक्री होने के कारण होगा शनी 29 अप्राल को राशी बदलेंगा फिर 5 जून से अपनी वक्री चाल शीरू कर देगा इसके बाद 12 जलाई से ये वक्री अवस्ता से में मकर राशी में फिर से प्रवेश कर जाएगा इस राशी में 17 जन्वरी तो 2013 तक रहेगा इसके बाद वापश अपनी गोचर राशी कि राश्य वर्ष्य प्रभाव पढ़ने वाला है कि राश्य वालों के लिए समय नुकूल सावित होगा हर शित्र में सफलता मिलती हुए नज़र आ रही है आपके महनत रंग लाएगे वेतन में व्रिद्धी होगी आपको जिस प्रकार का पुरुच्छा हमल सकता है जो जातक इन उख्री मिलने की पूरी संभावना रहीगी कारेशित्र में आपके बॉस के साथ संबंद मजबूत होंगे अच्का हुआ धन वापस मिल सकता है तीसरी है धनु राशी धनु राशी इस दौरान आपकी आमदनी बढ़ेगी आर्थिक रोप से आप इस दौरान संपन रहेंगे विदेश जाने की योज ना बन सकती है निवेश के मामलों में सफलता मिलेगी व्यापारियों के लिए समय शुहर है मगर राशी मगर राशी इस राशी वालों के लिए समय लापकारी साबित होगा आप अच्छा मुनाफ़ा कमा पाने में सक्ष्ण रहेंगे व्य करेंगे व्याफ पर राशी व्याप अच्छा मुनाफबा राशी व्याफ शुहर है में सबस्ब्स